हलो फ्रेंड्स वेरी वार्म वेलकम तु वाल और मैं दिपिका स्वार्णा कट्टी हो मेरे इस चानल पर सो फ्रेंड्स तोड़ेंगे इस टाइम टू चेक अवर ट्विंप्रेंज एनर्जी चेक वे निदियरकना कोट्र के लिए बशें ओर मोलें सुरुच श्राइब्स कि हो एक न इसकंड शचेकि और श्राइब कि हमे हम तोड़ेнаर्डी आ रोग से रियद स्ट्रेस और इस साहिके हैं हैं वो भी हो रही हैं क्योज्कि लाइस में जो है वह न्यु वने वाला है सभी लोगों की मैं सबसे पहले कार्डस निकालते हूं, अमारी डिवाइन फेमिनान और इनके लिए बहुत सारे कार्ट जंप आउट करें पर इसने कार्ट नहीं ले पाऊगी लेट्स चेक और डिवाइन मास्कुलाइन उनकी एनर्जी कैसी चुल रहे हैं क्या सोच है हमारे जो डिवाइन मास्कुलाइन है रहे हैं वो क्या करना चाहते हैं और किस तरह ऑनर्जी के डिवाइन मास्कुलाइन के ओके फ्रेंग्स डिवाइन मैस्कुलाइन और हाठ ब्रोकण नौव मॉटम अव पफ़ीदेख three of swords card आया है divine masculine की जब मैंने shuffling की है भी so he's a heart broken or she is a heart broken I'm talking about always about the energies not okay friends so let's check first divine masculine अभी divine masculine की किस तरह की energies है हम लोग यह चेक करते हैं कि हमारे जो divine masculine है उनकी energy किस तरह की चल रही है सबसे पहले मैं आपको जो कार्ड दिखा देती हूं यह आया है एट और मारे वैंट का कार्ड है and ace of bands और the sun कार्ड आया है बहुत ही beautiful energy और थो पैंटिकल्स है दा लवर्ज है and the four of pentacles okay friends so मैं आपको यहां पर यह बताना चाहते हूं कि जो हमारे divine masculine है उनकी energies कैसी चल रही है तो यहां पर पहले हम बात करेंगे energies की so यहां पर bands के energy यानि fire के energy एरीस दियो and Sagittarius and यहां पर pentacle भी है तो यहां पर Taurus Virgo Capricorn के energy so मुझे यहां पर यह दो हमारे elements जो हैं इनकी energy यहां पर नजर आ रही है so यहां पर zodiac sign भी है मारा lover the Germany and so let's talk about energies so first जो काड़ा है वो यहां पर juggling का गाड़ाया है यानि की जो divine masculine है they still juggling between two things yeah friends so यहां पर जो है वो juggling चल रही है जो हमारे divine masculine है वो अभी भी दो चीदों के पीच में जगल कर रहे है या तो उनके पास two options है they not able to decided कि इनको किस परसन को चूज करना चाहिए अपने life में या फिर यह हो सकता है कि वो professional life में और आप में जो है वो दोनों में juggling कर रहे हो सकता उनके professional life है या जो career है वो अभी stable नहीं हो पा रहा है कुछ ना कुछ problem आ रही है तो जिस वजे से कि वो juggling करते मुझे यहां पर नजर आ रहे है दूसरी बात कि है कि यहां पर four of pentacles है उन्होंने अपना heart बिल्कुल ब्लॉक कर रहा है they don't want to share with anything with you or anyone अभी जो हमारे divine masculine हैं उनकी इस तरह के energies है कि वो जो है कुछ भी share नहीं करना चाहते किसी के साथ भी उनकी life में जो है काफी changes आये हैं जैसे कि आप divine feminine जब awakening का time था तो आपकी life में भी बहुत सारी चीज़ें जो है वो चेंज हुई थी बहुत सारे changes आये थे और जो की आप समझ नहीं पा रहे थे तो उसी तरह की situation हमारे divine masculine की life में भी आ रही है और वो नहीं समझ पा रहे हैं कि उनकी अंदर इतने changes क्यों हो रहे हैं जिसकी वज़े से वो जो है कुछ पी share नहीं करना चाहते अबी लेकिन उनके दिल में जो है वो love बहुत जादा है कि उनको पता चल चुका है कि यह जो connection है यह बहुती खास connection है और वो जो है उनको पता चल चुका है कि यह एक divinely guided connection और यह स् तरह का connection नहीं है कि मैं जिस connection से कि गिव अप कर दूँ और मैं जो है इस connection को चोड़ के निकल जाओं तो इस लिए वो जो है उनको यह पता चल चुका है कि यह जो connection है से और इस कनेक्शन से हम जो है वो दूर नहीं जा सकते हैं और आपके जो परसन है चाहे वो अभी कुछ शेयर नहीं भी करना चाहते हैं उन्हें अपना हार्ट जो है वो ब्लॉक करके रखा हुआ है यहां पर हार्ट चक्रा हीलिंग की बहुत जादा ज़रूरत है डिवाइन मैस जाए उनके भी हार्ट चक्रा जो है वो हील हो जाए और आप एक खुब्सूरत रिलेशन्शिप को जो है वो स्टार्ट कर सकें और यहां पर जो है वैंट के इनरजी फायर के एनरजी है और यहां पर न्यू बिग्निंग का भी होता है न्यू ऑपर्चुनिटीज का भी होत या नशनार काद के कुछ वो आपको मैस्ज देना चाहते हैं को एमेल करना चाहते हैं यहां कमिनिकेशन का काड है बहुत अधी बड Breaking schreiben में उक उमेष्टर की तरह रहई है मिस्टरि प्रेंट होई है की जो निवान फेमिनाइन अवेकनिंग से पहले बोड़ वह बैसी एक mystery secret हो गई है उनके लिए और वो चाहते हैं कि वो और वो चाहते हैं कि वो इस mystery को जो है वो solve कर पाएं इस mystery को जो है जान पाएं कि यह किस तरह की lady है ठीक है friends so अभी हम और bottom of the deck मैंने आपको बताया था कि वो बहुत ज़्यादा broken heart सा महसूस कर रहा है so let's check some more cards about our divine masculine energy वाँ yeah उनको बहुत ज़्यादा exhaustion सा भी feel हो रहा है कि वो हमेशा जैसे की work करते जा रहे हैं सिर्फ और life में और कुछ है नहीं है क्योंकि वो चाहें कितने भी लोगों से मिलें कितनी भी मतलब किसी से भी मिलें लेकिन उनको कूछ satisfaction नहीं मिलता है जो एक divine feminine से मिलता है सो वो इसलिए अभी अपने काम में ज्यादा busy हो रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि बस काम ही काम वो करते जा रहे हैं यहां पर दुबारा से लवर्स का काड़ा है देखें कितनी बिडिक्ल एनरजी है यहां पर फिर जैमिनाइज और एक साइन है और लवर का काड़ा दर लवर सो उनको यह पता चल चुका है कि आपके जैसी जो है divine feminine उनको को और ने जो है लेडी में या गर्ल में नहीं मिल सक है क्योंकि आप बहुत जादी spiritual है आपके intuition power जो है काफी है तो वह इस तरह की energy में आपको देखते हैं और उन्हें कहीं नहीं जो है ड्रीम भी आते हैं आपके जो ड्रीम हैं उनको आते हैं जो एंजल्स हैं जो divine हैं उनको कहीं ना कहीं वो बता रहे हैं कि यह आपकी divine feminine है य वो अपनी intuition power पर अपनी थड़ाई च्रकरा पर जो है work कर रहे हैं और वो अपनी intuition की सुनना चाहते हैं वो किसी और की सुनना नहीं चाहते हैं उनकी intuition क्या कह रही है या उनकी जो high vibrations है वो क्या कह रही है तो वो उसकी बात को अब सुनना चाहते हैं वो किसी और person की या किसी और मतलब किसी भी फामिली मेंबर की फ्रेंड की वो किसी की बात नहीं सुना चाहते हैं और बहुत ही जल्दी उनके अंदर एक करे जाएगा और एक साहस आएगा और वो आपकी तरफ बढ़ेंगे आगे आपको जो है अपना लब और कप भी देंगे क्योंकि उन्हें पता है क कि आप जो है एक बहुत ही पावर्फुल और एक बहुत ही स्पिरिच्यूर नर्चुरिंग का और लविंग काइंड ओफ लीडी हैं या गर्ल हैं ओके फ्रेंड्स सो आईए देखते हैं कि डिवाइन जो हैं हमारे क्या कहना चाहते हैं डिवाइन के क्या मैसेज हैं हमारे ड ओके फ्रेंड्स तो देखें अभी भी कहीं ना कहीं जो है डिवान मैस्कुलाइन जो है वो हैंग्ड मैंन की स्थिती में हैं अभी भी उनको क्लियर्टी जो है वो नहीं मिल पारी है लेकिन दीरे दीरे वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं या मेडिटेशन का काड है तो डिवाइन उनको कहना चाहते हैं कि आप अपनी इलिंक पूरी कीजिए आप मेडिटेशन कीजिए अपने आपको आइनलाइज कीजिए कि आपको लाइफ में किस तरह से आगे पॉजिटिवली बढ़ना है और यहां पे हाइप की इस्टिस का काड है तो डिवाइन कहना चाहते हैं कि आप अपने इंट्यूशन पावर की सुनिया आप अपने हाई वाइब्रेशन की सुनिया और अपने पावर में रहिए और क्या स